कि अब सरो एप होंगे तो जैसा कि आप लोग में जानते होंगे कि आप लोग पढ़ चुके हैं कहां तक पढ़ चुकेört तो अपने डिक टापिक पर आएंगे तो टो टॉपिक पर आएंगे नेक्स टॉपिक मैंने आपको पहले भी बताया कि अब हम लोग कैंसर पढ़ने वाले हैं एक कभाव भी भायान एक भी मारी लेकिन हमको जानना है कि हम बाइलोजी के स्टुडेंट्स हैं तो इसलिए हमारा जानना इसको फर्ज बनता है ठीक है तो सारी कारण है काजय जाब कैंसर और क्या है कैंसर दो चीजे में इस लेक्षर में डिवाइड कर रहा हूं कि इन दो चीजों का एक लेक्षर बनेगा और इसके बाद जिसका डिडेक्शन, डाइगनोसिस और इसका ट्रीटमेंट है, इसके लिए मैं दूसरा लेक्शर बनाऊँगा, ठीक है, डाइगनोसिस और ट्रीटमेंट का दूसरा लेक्शर बनेगा, दो पार्ट बनेगा, पार्ट बनेगा, पार्ट बनेगा, पार्ट बन है देखिए सेल के बारे में या आपने सुना ही होगा क्या होती है आप जानते होंगे कि ठाव ट्रेंफ है तो इस के बारे में आप लोग इपना तो जानती उसके पाद आप ये भी जानरहे हैं कि हमारी बाडी लाग Dou निने से मिलकर बनी ठीक है लाग तो इसके पीछे कुछ mechanism work करता है जिसके थूरू यह सब controlled है नहीं तो ऐसा नहीं होता कि हमारा हाथ है और किसी के हाथ किसी का हाथ हैसे हो तक कि यहां से यहां तक तो इससे सीधा आता और यहां से बिल्कुल ऐसे तीरशा होके इससे निकल जाता ठीक इसका तो uncontrolled होने के मतलब यहीं है ना कि bodybuilding material जो है जो हमारी cells है unit of life है यह सब चीजें जो है disturb होती ठीक है तो इन सब चीजों के पर के लिए mechanism work कर रहा है जिसकी वज़ा से हमारे body का structure इस तरीके से है ठीक है और सारी cells एक दूसरे से किसी ना किसी चीज की वज़ा से connect है ठीक है किसी ना किसी चीज़ ऐसे कि आपके घरों में क्या होता है आपके घरों में एक घर बनाने के लिए कई सारी इंटें लगी होती है ठीक है लेकिन उन इंटों को connect करने के लिए इसे वह इन इंटों को आफ तो नेां को जोडने के लिए और उनको को कंट्रोल करने के लिए उसमें कुछ और चीजिश महीं लगाया जाता है उसमें सीमें सीमें बालू मॉरंग जैव विन लगाया जाता है पिर्लियू चा mesmo करे ओप नहीं मसाला लगाएंगे, नहीं सीमन मोरंग लगाएंगे, तो क्या होगा, सब कुछ खराब हो जाएगा, उसी तरीके से हमारी body cells भी होती है, जिनको control करने के लिए एक mechanism work करता है, जिसकी वज़ा से इनकी जो growth है, हो controlled होती है, ठीक, और ये चीजें तो आपने जान लिया कि इ कुछ और भी चीजें हो सकती है कि material में कुछ खराबी रही हो, जिसकी वज़ा से ये सारी चीजें खत्म हो जाएं, ये सारी चीजें disturb हो जाएं पूरी तरीके से, ठीक है, तो ये सब चीजें disturb होने पर क्या होगा आपकी body में कि अगर ये cell का जो controlled minor में जो हर चीज हो रहा है ये controlled growth है, ये सब क्या हो जाएं अगर माल लीजे, uncontrolled हो जाए, controlled से uncontrolled हो जाए, तो क्या होगा ये ही चीजें हम आपको बताएंगे कि इसमें किस तरीके से बदलावा रहा है, तो आएव हम लोग पहले सबसे पहले जानते है कि cancer क्या है, तो cancer, cancer क्या है, normal cell का oncogenic में बदल जान जाना ही क्या है कैंसर सिंपल सी बात आप इसको अपने दिमाग बैठा लिए इसको आप जानते रहें नार्मल सेल का अंकोजैनिक में ठीक है नार्मल सेल का अंकोजैनिक में बदल जाना ही क्या है कैंसर तो आप सबसे पहले जानेंगे कि जिसमें ने प्रापर्टी की बात डि सारे लोग, तो one million का मतलब क्याod Day, बताईए, one million का मतलब होता है, ten lakh, ठीक compress, 10 lakh में 1 million होता है, ठीक हैं तो 10 lakh में 1 million होता है तो आप लोगों ने जाने ही लिया 10 lakh में 1 million होने का मतलब हाँ समझ छुके हैं तो एक million से ज्या revenue 10 lakh से ज्यादा लोग कैंसर किस sickness दुनिया में और इंडिया में भी है कि मेजर काज अब डेथ क्या है का एंसर ही है बहुत सारे लोग इस बीमारी से जूज रहे हैं तो हमारे ये भी है कि इस छेत्र में रिसर्च और खोज की काभी संभावनाएं भी है यदि कोई ब्यक्ति इन सब चीजों के लिए वर्क कर र लिए कि इन चीजों का पता लगाया जा सके और मानो जीवन को इन बीमारियों से बचाया जा सके किस से कैंसर से ठीक है कि हम लोग कैंसर की बात कर रहे हैं तो कैंसर की ही बात करेंगा और किसी चीज़ की बात नहीं करेंगे तो कैंसर में आपको मैंने बता दिया कि साइंस क के बाद आल ओबर ग्लोब बहुत ज़्यादा लोग इससे मेजर काजाब डेथ है ठीक है आल ओबर ग्लोब में ठीक है पूरी दुनिया में बहुत सारे लोग इससे मर रहे हैं और ये सारी चीजें जो हो रही है ये सारी चीजें एक तरीके से आप जानते हैं मैंने आपको बत और उसको मन चाहा बेवहार नहीं करने देती है, कि वो जो चाहे वो करे, जैसे कि घर में क्या होता है, कि एक बड़े बड़े बुजुर्ग होते हैं, एक बिक्ति ऐसा होता है हमारे घरों में, जो हर चीज को कंट्रोल रखता है, मतलब कि हर बिक्ति को बांधे रखने का वर् जानता है, किसको कैसे कंट्रोल करना है, उसी तरीके से सारी से एक दूसरे से कंट्रोल किये होता है, लेकिन कभी कभी ये चीजें ब्रेक हो जाती है, ये चीजें मतलब नहीं हो पाती है, इस से क्या होता है, इस से हमारी बाड़ी सेल्स में क्या होता है, बहुत जादा जैस जब यह सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी contact inhibition नहीं रह जाएगा हमारी cells एक दिन में वैसे divide 2-4-5-10 जितना मन कहें उतना divide हो रही है मतलब कोई control minor नहीं मतलब यहां हाथ की जिसे cell है तो इसमें control minor में हो रही है कि हाथ इतना ही मोटा है नहीं इस तरीके से यह सारी चीज़ें हो रही है तो जब यह सारी चीज़ें disturb हो जाती है जब cells जो है बहुत अधिक मात्रा में बनने लगती है तो क्या होता है एक tumor का रूप ले लेती है ठीक है यह मतलब खत्म हो जैसे cells जो है डिस्टर्ब होई जो खत्म हो रहे है जो बहुत ज़्यादा बनने है वो इक अठ्था होती जाएंगी एक जगह पर इकठ्था होती जाएंगी खराब हो होगी तो क्या किस चीज़ का रूप ले लेंगी tumor का रूप ले लेंगी ठीक है और जो tumor होगा मैं आपको बता दूँ कि जो tumor cells होती है जो खत्म हो चुकी जो बिल्कुल एकदम दूसित cells है जो हमारी cancer से PD cells है वो दो तरीके के होते है ठीक है tumor दो तरीके का होता है मैं आपको बता दूँ tumor दो तरीके का होता है कौन-कौन सा होता है V9 and malignant tumor ठीक है तो जो विनायन tumor होता है दो तरीके के tumor मैंने आपको बता है tumor cells से दो तरीके हो रही है दो तरीके tumor हो रहा आपको तो tumor क्या है वहीं मैं आपको बता रहा हूं contact inhibition खतम हो गया तो यह सब चीज़ें जो cells है ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में ग्रो हो रही है, ज्यादा मातरा में उनका ग्रोफ हो रहा है, ज्यादा मातरा में से लिवीजन हो रहा है, तो उकठे होंगी, मतलब कैंसर सेल हो, उकठे हो जाएंगी, उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, tumor कहते हैं, जो cancer cell है, उन्हीं को हम tumor कहते हैं, जब वह कहीं कठे हो जाती हैं, ठीक, वह tumor का रूप ले लेता है, तो tumor कितने तरीके का होता है, दो तरीके का, एक होता है, benign, एक होता है, malignant, जो benign tumor होता है, मैं आपको बता दूँ, वो, मैं सिर्फ NCRT की बात करता हूँ, बाड़ी के इस पार्ट में है तो वो कहीं और पहुंच गया ठीक है वो हिले डुलेगा नहीं या ना ही उसकी सेल्स कहीं और जाएंगी बलड के थुरू या किसी चीज के थुरू अधर पार्ट में नहीं पहुंचेंगी वो उसी जगा पर कनफाइंड होता है आपरेशन के द परलिफरेट होती है ठीक है सेल्फ टूट फूट कर बलड के थुरू अलग-अलग जगहों पर जाती है मतलब अभी आपको यहां से ट्यूमर पर शुरुआत होई वो बाड़ी के इस पार्ट में इस पार्ट में कहीं पर भी जाकर इकठा हो रहा मतलब बहुत भायानक प्र प्रासेस भी होता इसमें तो यह मेटर स्टेसीस इसकी मोस्ट फियअड फ्रासेस है जिसमें बलड के थुरू जो है यह जो ट्यूइम पर- इसी को में इसको मैंने बोड पर नहीं लिखा लेकिन भी लिख दूंगा बोड पर इतनी ज़्यादा जगा नहीं ठीक है तो मैंने आपको एस चीज बता दी उसके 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 बारे में लिखेंगे छीज़ह मैंने के गाइंसर के बारे में लिखिए वो चीजंगा काएंसर यह इसकी बात बात में करेंगे कि किस चीज है त्व रहे हैं कि यूमन घõesेंट टाय आ जानती हैं ख़़ानाल स्थे नार्मल स्थे लिए और अनको जेनीग में बडलना क्या है का एञ education का उसके बाद की मर्द दो कि होते हैं मैंने आपको बताया नहीं यह इक त्रेक्ट हुआ पर लिए और इनुट्टru जो महासिस आप proliferating cell होती हो नियोपलास्टिक या cancer cell tumor cells कहते हैं तो नियोपलास्टिक के tumor cell आप ये दो तर्मियाद रखें कि नियोपलास्टिक और tumor cell एक ही चीज है ठीक है और grow rapidly invading and damaging the surrounding normal tissue ठीक है ये क्या करती है बहुत तेज grow करती है और invading and damaging और damage कर देती है किसको surrounding normal tissue को भी damage कर देती है किसमें हो रहा है ये malignant हो रहा है बिनाइन वाला तो ये जगा confined है उससे कोई उतना ज़द problem होने वाली नहीं है जहां पर वो इकट है वहां सकाट की निकाल दिये जाता है आप पेसेंट जो है ठीक हो जाता है ठीक है तो ये थोड़ा ठीक ठाक है वैसे तो cancer भाई भयाना गिमारी है लेकिन ये उससे तो ठीक ही है malignant से ठीक है उसके बाद ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी अब आते हम लिए काजेज आप cancer पे ठीक है काजेज आप cancer में धर आ जाता हूँ काजेज आप cancer देखे इसके agent होते हैं कौन कौन से agent हो सकते हैं physical, chemical और biological ठीक है तीन तरीके के agent हो आप देखी मैं हट जाता हूँ तो ये थोड़ा board में जो लिखा गया है वो ठीक हो जाता है मुझे ऐसा लगता है ठीक है तो physical, chemical और biological ठीक है उसके बाद एजेंट्स जो ये physical, chemical और biological एजेंट्स हैं उन्हें क्या कहते हैं carcinogens कहते हैं क्या कहते हैं carcinogens कहते हैं ठीक है जो agent है उन्हें carcinogens जो answer काज करने वाले agent है agent मतलब समझते हैं जो इसको फैला रहे हैं जिसकी वज़ाँ से cancer हो रहा है उन्हें carcinogens कहते हैं ठीक है और वो agents कौन हो तक कितने तरीके हो सकते हैं physical, chemical और biological हो सकते हैं ठीक है उसके बाद ये भी cancer काज करते हैं कहूं Ionizing Radiations और Non-Ionic Radiation ये भी चाहां भी हो नान आइजिंग च्क त्योनु क्या लूत एरक। सब्सक्राइब नेखे shshowj में जब यून देख़ों यह तो है necessity में जो सब को कंट रोल किये हुआ है उसके growth और हर चीज़ को control किया हुआ है लेकिन जब उसको damage कर देती है तो उसी क्या होगा cancer काज होता है DNA को damage कर देने का work करती है ये आइनाइजिंग और नाइनाइजिंग इसलिए ज़्यादा X-ray और नहीं करवाना चाहिए तो ये चीज़ आप याद रखी उसके बार cancer causing viruses होते है जिन्हें oncogenic virus कहा जाता है cancer causing viruses होते है जिन्हें oncogenic viruses कहा जाता है ठीक है oncogenic viruses और इनके पास कौन सा gene होता है viral oncogenes जो cancer causing viruses होते है उन्हें कहा जाता है oncogenic viruses और उनके पास gene होता है viral oncogenes ठीक है यह आपने इसके काज़ भी पढ़ लिए उसी बाद केमिकल भी लिखा गया आप समझ ही गए होगे मैं आपको यहां लिखवाद लिख दे रहा हूँ हलका स्टलाइन मारके केमिकल होता है टोबाइको तोबाइको में निकोटीन उकंटीन होता ना इससे भी लंग का एंसर होता है क्यमिकल का में इजामपल यही है टोबाइको ही ठीक है तो टोबाइको आप क्यमिकल वारे टोबाइको याद रखिये है थीक है तो टोबयकों से भी होता है लग का एंसर जो कि major काज है ठीक है अच्छा एक कीज यह भी है कि हर व्यक्ति को हर किसी चीज से का एंसर नहीं हो सकता जैसे कि आप देखते होंगे बहुत सारे लोग तंभा को खाते हैं लेकिन किसी-किसी का एंसर होता है तो ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि वह व्यक्ति में वही चीज का एंसर काच कर पती है ठीक है इसी चीज को साइंटिस्ट लोग को पता लगाना है इसी चीज को साइंस को मेडिकल को इसी चीज में वर्क करना है कि यह चीजें को रिसर्च के थूप पता लगाया जासा, कि काॉन सा ब्यक्ति में, काउन सी चीज का एंसर काज कर सकती है। इससे यही होगा, कि हम लोग उसको बिल्कुल एकदम जीरो लेबल पे रोग देंगें। और वहां से उस व्यक्ति को मना कर देंगे आप बया यह चीज़ मत खाई इसN i.e.s, आपको सब्सक्राइब यह चीजों को ब्रोग देंगे उसको और इस तरीके से बच जाएगा वैक्ति थीक है आईए मफलोग और हिंसार दख व सारी चीजें इसमें हो गई है अब की लिए बहुत ज़्याधा कुछ इसमें बचा नहीं है Metastasis मैंने आपको बता ही दिया Metastasis आभी इंसमें दिया भी गया है Metastasis में लिखुआ नहीं रहा हो हुई है क्योंकि अभी Metastasis लिखुआने कोई मतलब नहीं कमाह को बता है वही जो cancer cell हैं जो tumor cells हैं वही proliferate होके body के अलग-अलग parts में blood के थुरू जाती हैं और वही metastasis कहलाता है ठीक है और यह most feared property आप क्या है cancer जो आप पढ़ रहे हैं tumor है malignant tumor की most feared process कहीं कोई पूछ ले कि malignant tumor का most feared property क्या है तो आप उसको बता दीजी कि क्या है metastasis ठीक है आईए पढ़ते है cancer is the one of the most dreaded disease of human beings ठीक है and is a major cause of death all over the globe मैंने आपको बता ही यह major cause है all over the globe मरने का ठीक है more than a million of Indians suffers from cancer and a large number of them die from it annually ठीक है और the mechanism that underlying development of cancer or oncogenic transformation of cells its treatment and control have been some of the most intense area of research in biology and medicine यही मैंने आपको बताया अभी इसमें बहुत सारे chances है इस छेत्र में research का और जो है cell growth और differentiation cell differentiation का मतलब वही cell division जो मैं आपको बता है cell division और cell growth जो है बहुत ही control minor में होता है ठीक है and regulated और regulated होता है मतलब हर चीज किसी ने किसी चीज़ से regulate होती है ठीक है body में cells जो होती है in cancer cells the year is a breakdown आप दीज regulatory में लेकिन cancer cell में क्या होता है यह mechanism break हो जाता है कि जो cell growth है जो cell differentiation break हो जाता है कि कितने quality में होना है ठीक है कितना होना कितनी मात्रम normal cell so a property called contact inhibition normal cell के पास कौन सी प्रापर्टी होती है contact inhibition की property किसके पास होती है normal cells की पास contact inhibition की property किसके पास होती है normal cell के पास लेकिन by virtue of which contact with other cells inhibit their uncontrolled growth जिसकी वज़ा से जो cell होती है वो other cell को क्या करती है control कर किये हुए रहती है ठीक है और inhibit करती है और उनके uncontrolled growth को inhibit करती है ठीक है cancer cells appear to have lost this property लेकिन जो cancer cells होती हो उनमें क्या दिखाई पड़ता है कि यह प्रापर्टी जो contact inhibition की है उसको खत्म कर चुकी होती है ठीक है as a result of this cancerous cells just continue to divide और यह होता है cancer cell क्या होती है just continue to divide होती है just continuously divide होती है ठीक है rise to masses आपसे लगों बहुत सारी cells बन जाती है जिसकी वज़से क्या मैंने पताया था जब बहुत सारी cells इस तरीके से बने लेंगी तो क्या बना लेंगी tumor बना लेंगी tumor बना लेंगी tumor और टूटाइस benign and malignant इसमें मैंने आपको benign malignant दोनों बता दिया बगल में लिख भी दिया दोनों क्या आंतर है ठीक है benign confined है और वो जो है और लिफरेट होके बढ़ने वाला है और malignant में क्या है the malignant tumors on the other hand are masses of mass of proliferating cells called neoplastic जो proliferating cells है उन्हें क्या कहा जाता है नियो प्लास्टिक cell या उन्हें ही tumor cells कहा जाता है ठीक these cells grow very rapidly यह cells बहुत तेजी से grow होती है invading and damaging the surrounding normal tissue और जो surrounding के tissues हैं उन्हें damage कर देती है as these cells actively divide और यह cell क्या करती है actively divide होती है and grow they also star of the normal cell by competing for vital nutrient देखिए जो यह cells हैं क्या करेंगी जो बगल वाली cells है उनके जो nutrient है उन्हें भी सोचिंगे उनको हम भी पाजा जैसे यह तो खुद खुद खत्मी हो चुकी है उनके nutrient को भी सोचिंगे हम खत्म कर दें उनके nutrient को भी लेने की कोसिस करती है जिसकी वज़ा से क्या होगा बगल वाली cell भी खराब हो जाएगी यही तो हुद है कि बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है हाँ तो का पूझे थे cells from such tumours reach distance side through blood और इसमें सेल क्या होगी serious tumours in tumour से और स्टी डिस्टेंस राइट हो बहुत सारी जगों कई मलब बाड़ी के किसी भी जगह पर पहुंच जाएंगी और ब्लड ब्लड के थुरू wherever they get lost in the body और वहीं पर है क्या हुजलाइड मतलब वही होगा जम जाएंगी ना किसी जगा और जगा पे जाकर ठीक है बाड़ी में जाके दे स्टार्ट न्या ट्यूमर बन जाए भाई देखिए माली यह किसी बाड़ी पार्ट में ट्यूमर बना इध प्रद्दिन बढ़ते ही ठीक इस प्रापर्टी काल क्या कहते हैं इसको मेटास्टसिस is the most feared property of malignant tumor मेटास्टसिस को आप अंडरलाइन कीजिए मेटास्टसिस is the most feared of the most feared property of the malignant tumor ठीक तो आईए आपका एंसर पड़ते हैं काजे आपका एंसर आपको मैंने सब कुछ समझा दिय या कौन कौन से एजेंट है सब लिखा है बगल में बसे ही chemical वाला मैंने नहीं बताया था chemical अंडरलाइन मार्के टोबाइक को लिखवाती है जो आपके NCR टीम दिया गया ये टोबाइको ठीक है chemical transformation आप नार्मल सेल इंटू cancerous नियो प्लास्टिक सेल में भी induced by physical मतलब मतलब क कौन त्हूं सेलम बनने के लिए अधिए हाम आपको डाक्टर बनने के लिए कौन प्रेश्टिक कर रहा हम को कोई सीज़ बनने के लिए नालायक बनने के लिए में मुर्षित बनने के लिए हमें बत्तवेज्च बनने के लिए कौन प्रेडित कर रहा होगा हमें को कर्सीनोजन जो रखे हैं कर्सीनोजन काय प्याद को वीमारी काजण एजन को सिती हैं यह प्याद रखें टीक है वह इसी तरीक ATC शॉरी आइनाइजिंग रडीयेसंट्य लाइक एकसरेज मैं आप को बता कउन कोसे होती है एकसरेज इस्ट गामारेज एंड नान आइनाजी ग्रेडिएस लाइक यूगी काज डिन ने को डैमेज कर देती हैं लीडिंग टू नियो प्लास्टिक ट्रांसफार्मेशन और क्या होता है नियो प्लास्टिक ट्रांसफार्मेशन करा देती हैं किसका नार्मल सेल का नियो प्लास्टिक में बदल देती है ठीक नियोप्लास्टिक कोई तो ट्यूमर सेल कहते हैं नियोप्लास्टिक और ट्यूमर सेल्स जो है यह दोनों एक सिनानिम है ठीक है दोनों एक दूसरे के विलकुल एक दम समान है ठीक केमिकल कार्सिनोजन्स परजेंट होते हैं है है बीन आइटेंटिफाइड और इनका पता लगा जाता है मेजर काज आफ लंकाइजर क्या है यही है ए डो टारीन कोई क्यूंस मोक ठीक है नहीं स्ट्वारी स्ट्री आहन लंकाइजर तक बड़ा था ना काँ मायर्च काइंस होते हैं उनको आंकोजएनिकस काई सा होते हैं और उनके पास के रहें और लकिता यह बताया तो आप इस एई इसेया अन्य बिल्कोर तरकाच कर रहे हैं। उन्हें कहते हैं, cellular oncogens, यह c on को लिखा है, are proto-oncogens have been identified in normal cell, यह normal cell में पाएजाते हैं, ठीक है, which when activated under certain condition, देखिए, किसी condition में आकर activate होते हैं, वैसे तहें, जो agent मैंने आपको बताया, जो एजेंट अभी मैंने जो अब एजेंट जो बता रहा हूँ यह नहीं जो पहले बताया थे एक सरे थोड़ी हमारे सरीर में यह जो भी बता रहा हूँ सेलर आनकोजन्स और प्रोटो आनकोजन्स च्योंकि खुद भी कैंसर हो सकता ज़रूरी नहीं कि रेडियेशन के किसी कंडिशन में आकर किसी इस कि हमारे सरीर में किसी मिर्रल के कि सी कमी हो रही जिसकी वजह से सरकाज्च करने लगती हमारी सेल खुद यह कोई ऐसी हम लोग दवा बराबर ले रहे हैं दो चार दस भी साल से करना की सिंदिल relo आंकोजेन्स है बिन आइडेंटिफाइड इन नार्मल सेल which when activated under certain condition could lead to आंकोजेनिक ट्रांसपार्मेशन आफसेल बताया गया कि ये क्या होता है आंकोजेनिक ट्रांसफार्मेशन हो जाता है, ट्रांसफार्मेशन मतलब रूपांतरन, मतलब उनका रूप का बदल जाना ही रूपांतरन या ट्रांसफार्मेशन, ट्रांसफार्मेशन का ही मतलब रूपांतरन हो जाता है कि इसका नार्मल सेल का अंकोजेन्स में तो ये सब चीज़े आपको मैंने बता दी कि नार्मल सलकान को जो निक्सेल में बदलना ही क्या है कैंसर है आप बाकी चीजें अपने NCRT से पढ़िए काज़ आप कैंसर तक आप खत्म करिए उसके बाद इसका डिटेक्शन डाइगनोसिस एंड क्या है ट्रीटमेंट इसको मैं दोबारा फिर से सेकेंड पार्ट में खत करूंगा ठीक है आज यहीं तक रखते हैं आगे का लेक्चर कल सेकेंड पार्ट कैंसर को खत्म करने के बाद ड्राग एंड अल्कोहल दो लेक्चर में खतम उसके बाद यह चैप्टर आपका शमाप थैंक यू एक बार इसमाइल ले दीजी हमारे साथ ठीक है चलिए